हेलो दोस्तो आज हम जा रहे हैं गूमने ऐसी जगा जिसका नाम है प्रवताल यहाँ पे आप देखना बहुत अच्छा ताल है इसकी खूबिया यह है कि वहाँ का पानी नहीं सुपता है अभी आगे चल के हम दिखाते हैं आप आप हमारे साथ वीडियो में बने रहे हैं हमारे साथ हमारे भाई मनोच जी जा रहे हैं अभी हम चल रहे हैं अभी कुछ दूरी है आप हमारे साथ वीडियो में बने रहे हैं आपको हम दिखाएंगे वहाँ पे जो ताल है उसका नाम पुराताल है और उसके पास में एक पेड़ है वो कभी नहीं सुखा है और उसकी ये खासियत है पेड़ की कि वो जब से हुआ है तब से उसकी लंबाई उतनी ही है वो हमेशा वो हराबरा रहता है और जहां पर हम जा रहे हैं उस पुरहताल को लापता गंज भी कहते हैं हमारे यहां लोग अभी हम आपको दिखाएंगे अभी लोग हम चल रहे हैं अभी काफी दूर हैं और इसके पास में यो पुरहताल है उसके पास में एक कबरिस्तान भी है यहां लोग दफनाए जाते हैं यहां बहुत रहस्मई चीजे हैं आप हमारे साथ बने रहे हैं हम आपको अभी दिखाएंगे हम गैज बस अभी बस पहुचने वाले हैं थोड़ी दूर है बस हाँ गैज हम आ चुके हैं बस अब नीचे जा रहे हैं हम यह हमारे पीछे देख सकते हैं यह ताल इसकी खासियत यह है कि यह कभी सूकता नहीं है कितना भी यहां मोसम गर्मी का हो जाए कभी यहां का पानी नहीं सूकता है हमारे पीछे देख सकते हैं पेंड भी लगा हुआ है वो पेंड जो कभी सूकता नहीं है ओ ऐसा ही ये रहता हरा भरा हम आपको नेरे नदीग ले जाकर दिखाते हैं अभी आप हमारे साथ बने रही है वीडियो में अभी हम चल रहे हैं बहुत नीचे हितार हमारे मनोज भाई वही है उपर रही है रोड़ पे हेलो गैज बस अभी पहुचने वाले हैं आप वीडियो में बने रहे हमारे साथ आप पीछे देख सकते हैं पीछे भी छोटे छोटे ताल हैं मनोज भाई तो वहीं रुग गए हैं वो तो आ नहीं रहे हैं क्योंकि डर रहे हैं हम भी चढ़ रहे हैं बस उपर आप देख सकते बूए भी आगए आप देख सकते हैं हम लोग भस फड़ा दूरी पे हैं आप देख सकते हैं हमारे पीछे ये पेंड़े इसको हमारे यहाँ लासुरिया बोला जाता है आप देख सकते हैं ये हमेशा ऐसे ही पेंड रहता है इसकी ये खास्यत है कितना भी गर्मी हो कितना भी ठंड हो ये पेंड हमेशा ऐसे ही रहता है आप देख सकते हैं इसकी लंबाई बहुत है बहुत ही कम है पर ऐसा ही रहता है और यहां के लोग बोलते हैं इस पेंड की पे अफनाय भी जाते हैं यहां लोगर कि यहां का यह इस पेड़ जो है कभी सुकता नहीं है हमारे पीछे देख सकते हैं यह ताल जो है इसमें पानी कभी कृधम नहीं होता है क्लe केड़ आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं चारों तरफ खेत भी है कि यहां लोग आते भी हैं तो यही हम आपको दिखाना चाहेते थे हमारे यहां का जो पेडंड है यो ऐसा ही रहता है वीडियो ने रहने के लिए धन्यवाद हम नेश्ट वीडियो में मिलते हैं आपको नई जानकारी के साथ आप लोगों से निवेदन भी है हमारा चैनल को सस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट भी कीजिए जो आपको कमी लगे वो कमेंट करके भी बता सकते हैं और हम नेश्ट वीडियो जल्द ही लेकर आएंगे आप लोगों के लिए आप लोग सपोर्ट करते र देहें रहें नेश्ट वीडियो में मिलते हैं जल्द ही दन्यवाद अ